डियर स्टूडेंट्स, नेक्स्ट है हमारे पास determining the oxidation number of an atom in a compound. ठीक है, ऑक्सीडेशन स्टे जो नंबर है किसी भी कंपाउंड के एटम में हम कैसे फाइंड कर सकते हैं, ठीक है, वो हम देखते हैं। एग्जाम्पल है पहली हमारे पास determining oxidation number. A device called breathalyzer is used by police to test a person's breath for alcohol. ठीक है कि किसी भी पर्सन की जो सांस लेता है जब वो, तो उसमें अल्कोहल होता है या नहीं, तो वो हम लोग एक जो पुलिस वाले होते हैं वो एक डिवाइस यूज़ करते हैं ब्रीथ एलाइज़र, उससे टेस्ट करते हैं। It contains an acidic solution of potassium dichromate K2Cr2O7. It is a strong oxidizing agent. Determine oxidation state of chromium in it. C K two C R two O seven है हमारे पास। ये कह रहे हैं कि ये एसिडिक सोल्यूशन होता है पोटाशियम डाइक्रोमेट का, ये जो ब्रीथ एलाइज़र है, ठीक है, K two C R two O seven होता है। अब इसमें हमने क्रोमियम की ऑक्सीडेशन स्टेट फाइंड करनी है। Use rules 1 to 4 and table 7.2 to get as many oxidation numbers as you can. Use rule 4 to get oxidation number that has been assigned. अब हम देखते हैं नंबर वन है हमारे पास the oxidation number of potassium. पहले हम पोटाशियम को देखते हैं, के को इज़ प्लस वन, उसका जो होगा वो क्या होगा प्लस वन, क्योंकि ये ग्रुप वन से बिलोंग करता है, ठीक है। Since it belongs to group one A, there are two K atoms, therefore overall oxidation for K is two plus one, ठीक है। ये आगे हम लोग इसको प्रोडक्ट में लेंगे, मल्टीप्लाई में लेंगे, प्लस वन तो टू वन ज़ा टू, तो प्लस टू आ जाएगा। देखें ज़रा के टू दो एटम्स थे ना क्रोमियम की, एक की प्लस वन है, ठीक है, तो यहाँ पे दो को इससे हमने तब मल्टीप्लाई करना है। उसके बाद there are seven oxygen atoms, C R two O seven है, सेवन है ना आपके पास ऑक्सीजन, तो क्या होगा therefore overall oxidation state for oxygen, एक की कितनी होती है minus two, seven into minus two क्या हो जाएगा minus fourteen. Post oxidation for chromium is X, since there are two chromium atoms, chromium भी दो हैं, तो क्या होगा there are overall reaction, sorry overall oxidation state जो है क्रोमियम की वो टू एक्स होगी। हम फ़र्ज़ कर रहे हैं कि सपोज करते हैं कि क्रोमियम की जो ऑक्सीडेशन है वो एक्स है, ठीक है, और दो एटम है तो two X. The sum of oxidation number must be zero, ठीक है, जो ऑक्सीडेशन नंबर सम होगा वो ज़ीरो ही होता है। अब देखें प्लस टू पोटाशियम की plus two, C R two two X और इधर ऑक्सीजन ओ सेवन है ना प्लस, तो ये इधर देखें आप इस पे माइनस फोर्टीन आया था, ठीक है, क्योंकि इधर माइनस चार्ज था, तो माइनस फोर्टीन, ठीक है, प्लस माइनस माइनस हो जाएगा ना इधर, सही है, टू एक्स।
अब देखें फोर्टीन और प्लस टू, इन दोनों को हम लोग माइनस करेंगे तो क्या आएगा आपके पास ट्वेल्व और टू एक्स ये आ जाएगा, इक्वल है ज़ीरो। अब देखें टू एक्स इक्वल है ट्वेल्व, एक्स इक्वल है प्लस सिक्स आ जाएगा आंसर, ठीक है। Thus oxidation state for chromium in K two C R two O seven is plus six. उसके बाद एग्जाम्पल सेवन पॉइंट फोर है, determine oxidation state. Example seven point four, boric acid H three B O three is used in eye wash, ठीक है। What is the oxidation state of boron in this acid. अब हम देखते हैं कि जो बोरिक एसिड है उसकी में जो बोरॉन है उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होगी। नंबर वन, इसका हम देखते हैं क्या रूल है। There are three hydrogen atom, therefore overall oxidation state for hydrogen is three plus one equal है प्लस थ्री। हाइड्रोजन कितने हैं? थ्री, तो एक की प्लस वन होगी तो तीन की plus three. There are three oxygen atom, therefore overall oxidation state for oxygen is एक की माइनस टू है तो अगर तीन होंगे तो three into minus two minus six. Suppose the oxidation state for boron is X, ठीक है, हम सपोज कर लेते हैं कि इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट जो है वो एक्स है। जो टोटल ऑक्सीडेशन स्टेट का सम है वो ज़ीरो होगा, प्लस थ्री, ठीक है, एच थ्री की क्या होगी plus three plus boron X plus minus six equal to zero, plus three plus X और plus minus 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 six, six और प्लस थ्री, इन दोनों को सॉल्व किया तो आपके पास माइनस थ्री आया, प्लस माइनस माइनस होता है ना, ठीक है, माइनस आ गया equal to zero, X equal to three. तो ऑक्सीडेशन स्टेट जो है बोरॉन की H three B O three में कितनी होगी, प्लस थ्री, ठीक है। सेल्फ असेसमेंट्स आपको रिटर्न फॉर्म में सेंड करूँगी और आप लोगों ने अपनी नोटबुक्स के ऊपर करनी है, ठीक है।